नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज राय। आज हम बात करेंगे हरड़ के बारे में। इसका वैज्ञानिक नाम है terminelia chebula. इसका कुल नाम है कॉम्ब्रेटेसी, अंग्रेजी में द चेबुलिक और ब्लैक मैरोबालन, संस्कृत में अभया, पथ्या, कायस्था, पूतना, अमृता, विजया, चेतकी। हिंदी में हरड़, गुजराती में हरड़े, मराठी में हिरड़, हिरड़ा, हर्तकी, बंगाली में हर्तकी, हरितकी आदि नामों से जाना जाता है। इसके गुणधर्म हैं, यह रूखी, गरम, हल्की, मधुर, पाक वाली, त्रिदोषहर है, तीनों दोषों को शांत करती है। यह मधुर तिक्त कषाय होने से पित्त, कटु तिक्त कषाय होने से कफ तथा अम्ल मधुर होने से वात का शमन करती है। इस प्रकार यह त्रिदोषहर है। प्रभाव से यह वात प्रकोप नहीं करती, इसलिए त्रिदोषहर है। यह रूखी, गरम, ऊर्ध्वाग्नि वर्धक, बुद्धि को बढ़ाने वाली, नेत्रों के लिए लाभकारी, हल्की आयुवर्धक, शरीर को बल देने वाली तथा वात को शांत करने वाली है। यह श्वास, कांस, प्रमेह, बवासीर, कुष्ठ, सूजन, उदर रोग, कृमि रोग, स्वरभंग, ग्रहणी, विबंध यानी कब्ज, गुल्म, आध्मान, व्रण, थकान, हिचकी, कंठ और हृदय के रोग, कामला, शूल, अनाह, प्लीहा व यकृत के रोग, पथरी, मूत्रकृच्छ और मूत्राघात आदि रोग को दूर करती है। हरण, देवदारू, हल्दी यह सब दोषों का पाचन करने वाला है। हरण कफ पित्तनाशक है, प्रमेह कुष्ठ को नष्ट करता है, आंखों के लिए हितकारी है। हरड़, आंवला, पिपली यह सब ज्वरों को नष्ट करने वाले हैं। आंखों के लिए हितकारी, अग्नि दीपक, व्रण, कफ एवं अरुचि को नष्ट करता है। हरड़ का फल व्रण के लिए हितकारी होता है। उष्ण, सर, मेद, दोषनाशक, शोथ यानी सूजन, कुष्ठनाशक, कषाय, अग्निदीपक, अम्ल तथा आंखों के लिए हितकारी है। हरण का चूर्ण, नीम के पत्ते और आम की छाल और अनार फूल की कली, मेहंदी के पत्ते, इनका उबटन राजाओं के योग्य अंगराज हैं। हरण में पांचों रसों के साथ रहकर भी प्रकोप नहीं करती, इसलिए एक ही हरित की अनेक रोगों में प्रयोग की जाती है। हरित की की मज्जा में मधुर रस, नाड़ियों में अम्ल रस, व्रत में व्रंत में कड़वा रस, छाल में कटु रस और गुठली में कसैला रस होता है।
विशिष्ट गुण व कार्य इसके, चबाकर खाई हुई हरड़ अग्निवर्धक होती है, पीस कर खाई हुई हरड़ दस्तावर यानी पेट साफ करती है, उबाल कर खाई हुई हरड़ दस्त को बंद करती है, भून कर खाई हुई हरड़ त्रिदोष हर, भोजन के साथ खाई हुई हरड़ बुद्धि बल तथा इंद्रियों को प्रसन्न करती है, भोजन उपरांत खाई हुई हरड़ मिथ्या अन्नपान से होने वाले सब विकारों को दूर करती है। विशेष सेवन विधि है, हरितकी को नमक के साथ कफ रोगों को, शक्कर के साथ पित्त को और धृत के साथ यानी घी के साथ वात विकारों को और गुड़ के साथ सब रोगों को दूर करती है। जो रसायनार्थ हरितकी का सेवन करना चाहते हैं उन्हें वर्षा ऋतु में नमक के साथ, शरद ऋतु में शक्कर के साथ, हेमंत में सौंठ के साथ, शिशिर में पिप्पली के साथ, बसंत ऋतु में मधु के साथ और ग्रीष्म ऋतु में गुड़ के साथ हरड़ का सेवन करना चाहिए। और इसकी कुछ किन्हें नहीं खाना चाहिए, कुछ सावधानी भी है। जो मनुष्य मार्ग चलने से थका हुआ हो, दुर्बल हो, रुक्ष हो, कमजोर हो या ना खाने से भी दुर्बल हो, अधिक पित्त वाला, जिनका अधिक पित्त हो उन्हें इसका सेवन नहीं करना चाहिए। जिसका रक्त अधिक निकल गया हो तथा जो गर्भवती स्त्री को हरड़ का सेवन नहीं करना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।